आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है, क्या है हमारा क्वेश्चन? क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है इसमें identify W X Y and Z in the given flow chart. ठीक है, हमको जो है यहाँ पर flow chart जो है ये आपका गिवन है। ठीक है, तो flow chart में जो है आपका क्या है, आ, ये मिक्सचर जो है ये आपका यहाँ पर है। तो व्हीट फ्लोर एंड हस्क, ठीक है, व्हीट फ्लोर एंड हस्क का जो है मिक्सचर है, sugar in water, sand in water और ऑयल इन वाटर। ठीक है, अब यहाँ से समझते हैं, सेपरेशन टेक्निक जो है लगाई गई, यहाँ पर जो है आपका W आ गया। ठीक है, और शुगर इन वाटर, ठीक है, यहाँ सेपरेशन टेक्निक लगाई गई और सैंड इन वाटर में सेपरेशन टेक्निक लगाई गई तो Y बन गया, इधर X बना था। ऑयल इन वाटर में सेपरेशन टेक्निक लगाई गई तो Z बन गया। तो X Y Z, W X Y Z जो है ये आपके क्या होंगे ये हमको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं व्हीट फ्लोर एंड हस्क के लिए, व्हीट फ्लोर एंड हस्क के लिए हम सेपरेशन टेक्निक जो है कौन सी लगा सकते हैं, यहाँ पर जो है सीविंग जो सेपरेशन टेक्निक है वो हम लगा सकते हैं। ठीक है, तो सीविंग से जो है ये आपके दोनों जो है मतलब आपके जो है व्हीट फ्लोर एंड हस्क जो है ये आपके अलग अलग हो जाएंगे। ठीक है, सीविंग मतलब छन्नी। ठीक है, सो उससे क्या है, हस्क जो रहेगा रह जाएगा वो छन्नी के ऊपर रह जाएगा, व्हीट फ्लोर जो है ये आपका कैसा होता है, ये छन्नी से नीचे चला जाएगा। ठीक है, तो इसमें जो है सीविंग लगाएंगे। इसके बाद जो है आपका क्या हो जाएगा, शुगर इन वाटर। ठीक है, शुगर इन वाटर की बात करते हैं तो, तो शुगर एंड वाटर का जो मिक्सचर है उसको हम कैसे जो है सेपरेट कर सकते हैं, इसको जो है बाई इवोपरेशन मेथड द्वारा जो हम इसको सेपरेट कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका जो है यहाँ पर ये जो सीविंग मेथड था ये W था, ये हो जाएगा इवोपरेशन X, और इसके बाद जो है आपकी बात करनी है सैंड एंड वाटर की। ठीक है, तो सैंड इन वाटर, ठीक है, ये है, तो इसको कौन से मेथड द्वारा जो है हम सेपरेट कर सकते हैं, बाई फिल्ट्रेशन मेथड। ठीक है, फिल्ट्रेशन मेथड द्वारा जो है हम इसको सैंड एंड वाटर को जो है हम सेपरेट कर सकते हैं। और आपका चौथा जो है मतलब जो आ, आपका जेड है वो आपका क्या हो जाएगा, ऑयल इन वाटर को जो है हम कैसे सेपरेट कर सकते हैं, ऑयल इन वाटर। तो इसको जो है हम बाई सेपरेटिंग फनल, तो सेपरेटिंग फनल में जो है दो लेयर आपकी जो है बन जाएंगी, तो एक जो है आप वाटर जो है निकाल लेंगे और एक को जो है ऑयल, तो वाटर जो है नीचे रहेगी लेयर, ठीक है, और आपका जो है ऑयल जो लेयर होगी वो आपकी ऊपर होगी, क्योंकि ऑयल इन वाटर है तो आपका जो है वाटर पहले कलेक्ट कर लेंगे, बाद में जो है ऑयल कलेक्ट कर लेंगे, तो आपके जो है ये सभी जो है सेपरेट हो जाएंगे। ठीक है, तो आपका जो जेड हो जाएगा वो सेपरेटिंग फनल से जो है हम इसको कर सकते हैं। तो जेड जो टेक्निक है सेपरेटिंग फनल है, तो हमारा जो W है वो आपका सीविंग है, इसके बाद एवोपरेशन, Y जो है फिल्ट्रेशन, Z जो है सेपरेटिंग फनल, और ऐसा जो है हमको किस में दिया जा रहा है, ऑप्शन नंबर सी में। सो ऑप्शन सी जो है इसका क्या हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, थैंक यू.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।